अरे ये देखो ना चौप, फ्रेंकलिन भही आभी तक नहीं आए, पता नहीं कहा पर रह गए है, जबकि उन्हें पता है कि हमें बाहर जाना है, फिर भी वो लेट कर रहे है, कहीं ऐसा तो नहीं कि वो सो गए, अरे नहीं नहीं शिंचन, ऐसा नहीं है, उनकी तो आदत ही है ल पुला कर आता हूँ, वरना वो तो कभी-कभी वाच्रूम में दो घंटे भी बैट जाते है, फ्रेंकलिन भाईया, फ्रेंकलिन भाईया जल्दी से बाहर निकलो, हमें लेट हो रहा है, जल्दी से आओ, अरे यार शिंचन, बस थोड़ी दिर रुख जा, मेरा पेट खराब ह हो गया लगता है, सुबे से तीसरी बार जा चुका हूँ, एरे तो ऐसी आड़ी तेड़ी चीज़ खाते ही क्यों हो, कितनी बार कहा है कि घर का खाना खाया करो, अब मैं तो घर का ही खाना काता हूँ, तुम लोगी जित करते हो बाहर से मंगाने का, अब रुख जा थोड़ अब चलना है तो चलो, क्योंकि अगर थोड़ी और देर हो गई न, तो फिर जाकी कोई मतलबी नहीं है, आरे यार क्यों इतनी टेंचन ले रहा है, वैसे भी राग को पहुचना है हमें, दिन में पहुच भी गए तो भी इंतजारी करना पड़ेगा, और वैसे भी मैंने पह दिये, ताकि अगर हमारा टायर फटवट जाए, तो वो काम तो आएगा, चलो गाइस हम लोग पहुच नहीं वाले है, बस यहाँ पर एक अच्छा सा स्पोट ढूणना है, वो जगा एकदम ठीक रहेगी, एकदम किनारे पे भी है, जल्दी से रोकते हैं गाड़ी को यहाँ पर, क्या बोलता है शिंचैन, यहाँ से तो व्यू भी बहुत मस्ता हैगा, अब जल्दी से सारा सामान निकाल लेते हैं, पहले जाके गाइस तोड़ा सा व्यू देख ले, जरा देखो तो सही कितना प्यारा लग रहा है, शिंचैन आज बहुत मज़ा आने वाला है, तुम यही पर रुको, मैं सारा केंपिंग का सामान लगा देता हूँ, जल्दी से जाके निकालते हैं गाइस, और यह देखो मैंने सारे टेंट लगा दिये, एक मैं मैं सो जाओंगा, एक मैं शिंचैन और चॉप, और यहाँ पर मैंने एक पोटेबल टॉयलेट भी लाके रखा है यह मैंने अपने एक दोस्से लिया था, क्या बोलता है शिंचैन, तयारी कैसी लगी, एरी चलो अपने टॉयलेट लाके बहुत अच्छा काम किया, हाँ हाँ वैसे भी मुझे तो कभी भी आ जाता है, देखो अभी थोड़ी दिर मज़े कर लो, फिर कुछ दिर मैं सोने का ट आत्मे, अब जल्दी से कर लेता हूँ, आहा, क्या मज़ा आ रहा है यार, पूरी बोड़ी हलकी हो गई, ऐसा लग रहा है, एक मिनिट, यह इसके अंदर से आवाज कैसी आ रही है, अब यार, यह तो पुरा वाइबरेट कर रहा है, तुमने मुझे जगा दिया है, मेरी आत आत्मा, क्या बोल रही है, तैयार हो जाओ, मैं आ रहा हूँ, तुमारे अंदर, जब तक तुम मुझे अच्छे से अपग्रेड नहीं कर दोगे, मैं तुम में से निकलूंगा नहीं, एक मिनिट गाईज, यह क्या हो रहा है, अब यार, मुझे चक्कर आ रहा है, देखते ही देखते हैं, फ्रेंक्लिन बेहोश हो गया, इस काली रात में क्या हुआ था, किसी को नहीं पता, पर इसका अंजाम हमें सुबे देखने मिलेगा, काईज, यार, मेरा सर घुम रहा है, पता नहीं, रात को मैंने सपना देखा था, या फिर, ओ, यह क्या चीज है, इसका मतलब यह कैसी भद्दी से चीज है, तुम कौन हो, और यहाँ पर क्या कर रही हो, और मेरे फ्रेंक्लिन बेहा कहा पर है, आरे यार, शिंशैन, यह मैं ही हूँ, और यह आप क्या बन गए हो, देखी, यह सब बताने का ज़्यादा टाइम तो है नहीं मेरे पास, बस इतना समझ लो कि मुझे इस चीज को अपग्रेट करना है, वनना मैं नॉर्मल नहीं हो पाऊंगा, अरे जो करना ही चल्दी करो, मुझे तो आपको देखके डर लग रहा है, और बस भी आ रही है, तुम लोग बकवास करते रहो, मैं जाके अपग्रेट करके आता हूँ, चुप चाप घर चले जाना, गाइस यार अच्छा नहीं लग रहा है इन दोनों का इसे चोड़ कर जाना, पर वो लेमार या टोनी को फोन करके घर पर चले ही जाएंगे, फिलाल मेरे पास टाइम नहीं है, अगर मैंने इस सूट को फाइनल अपग्रेट नहीं किया, तो मैं कभी नॉर्मल ही नहीं हो पाऊंगा, अब समझ मैं नहीं आ रहा है किसे अपग्रेट कैसे करूँ, उसके लिए भी पैसे चीए, एक मिनिटी आवास कैसी आ रही है, अबे इतनी भीड, यहाँ पर हो क्या रहा है, स्ट्राइक राइक चल रही है क्या, जल्दी से जाके देखते है यार, किस च इस तो मैंने पहली बार देखी है, आरे यार तुम मेरा छोड़ो ना, तुम मुझे ये बताओ कि प्रॉबलम क्या हुई है, क्या पता मैं तुमारी मदद कर दू, दरसल बात ऐसी है, कि हम यहाँ पर काम करते है, पर दो दिन पहले यहाँ का टॉलेट टूट गया था, और वो लोग इसे यहाँ से ले गए थे, उसके बाद यहाँ पर कोई टॉलेटी नहीं आया, अब इन लोगों ने दो दिन से अपना पेट साफ नहीं किया है, जिसके वज़े से ये लोग काम भी नहीं कर पा रहे है, और ना ही इने कई पॉटी जाने की जगा मिल रही है, बोलो गाइस यार, हम लोग तो टॉलेट क्रियेट भी कर सकते हैं, ये लोग अब तुम लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है, तुम लोग अपना पेट साफ कर सकते हो, और यहाँ पर काफी टर्रेट्स हो गए, तुमने तो कमाल कर दिया है, हम तुमसे बहुत कुछ हुए, मैं तुम्हें इसके बदले 100 डॉलर देता हूँ, हाँ हाँ मैं भी तुम्हें 50 डॉलर देता हूँ, अरा जब सब लग दे रहे हैं, तो मेरी तरफ से भी 500 डॉलर रखो, तुमने बहुत अच्छा काम किया है, गाइस यार, सब लोग ने थोड़े थोड़े पैसे दिये, और ये सब मिला के होते हैं, पूरे 1000 डॉलर, गाइस यार, मज़ा आ गया, इतने में तो पहला सूट आई जाएगा, जल्दी जल्दी जाते हैं, पहले अपग्रेट के लिए, या कोने में जाके खड़ा हो जाता हूँ, वैसे इसको कोना तो नहीं बोल सकते हैं, काफी खुली ज ये रास्ते में कचरा कॉन फेक देता है, लोग है ना बड़े बेशरम हो गए, ये चलने का रास्ता है यार, कितनी गंदगी फेला के रखी है यापर, और आसपास कोई दिखाई भी नहीं दे रहा है, मुझे लगता है, मुझे इसे हटाना पड़ेगा, देखो कोई करे ना करें, ये हमारी जिमेदारी होती है, जल्दी से इसे हटा देता हो यहाँ से, और ये गया, वो, हजार डॉलर, गाइस, यार, हमें कचरा फेकने के हजार डॉलर मिले, मतलब के सफाई करने के, चलो भाई, यार, ये तो बहुत अच्छी बात है, इसका मतलब मैं जितना कचरा साफ करूँगा, मुझे उतने पैसे मिलेंगे, जल्दी जल्दी जाके शेयर का कचरा डूंटे, ओह, डूंने की जरूरत भी नहीं है, जरा देखो तो सईस जगा को, ये तो कचरे का बंडारी बन गया है, चलो फिलाल देखा जाए तो अपने लिए तो अच्छा ही है, दोन से देखते है कि 10,000 डॉलर में कौन सा अपग्रेड है, और ये बाई, इस बार मेरा सर काफी ज़्यादा बढ़ा हो गया है, और काफी फ्लेक्सिबल भी, मैं अपनी गर्दन मुव कर पा रहा हूँ, चलो भाई साब अब आगे का रास्ता देखना है, एक मिनिट, ये कौन ख चैलेंज होने वाला है, जो भी जीतेगा उसे एक लाग डॉलर का इनाम मिलेगा, गाईज येर का बात, एक रैम चैलेंज, यहाँ पर अपना काम बन सकता है, तो गाईज मैं पहुच गया हूँ, सिधा यहाँ पर उस आदमी की बात सुनके, और यहाँ पर एक और अंकल करने को तियार हूँ, जल्दी से एक गाड़ी पिक करते हैं, कौनसी वाली लू, यह वाली या आगे वाली, यह वाली मस लग रही है, यह वाली लेके जाते है, जल्दी से बैठता हो अंदर, हाँ चलो गाईज, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि हम शु पहुच जाना, प्लीज पहुच जाना, वो, बीच में एक टायर भी था, चलो अच्छा उसके अंदर से गया, अबाई, नाई, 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 उल्टी नहीं आओ, भाई, नाई, बच गये, बच गये, हूँ, चलो, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि यहाँ पर एक औ धला माने वाली है, अब यार, एक से तो मुश्किल से बचाता भीर्चन है, पिर्चन ही, हम लोग कर सकते हैं, कर सकते हैं, हार नहीं मानी है क्योंकि एक ही चांस है, और गाईस, यह हम चले, वो, भाईसाब, इस बार कुछ जादे ऊची चलांग ती, यह गाड़ी तो आगे के साथ मैं जीच चुका हूँ और हमें मिलता है पूरा एक लाग डॉलर गाईज यार इसमें तो बहुत अच्छा खासा अपग्रेड हो जाएगा जल्दी से देखते हैं कौन सा अपग्रेड मिलता है तो भाई साब चलो अभी हमारे हाथ पह रहे हैं मैं पहले से नॉर्मल हो चुका हूँ और गाईज ये फाइनल अपग्रेड था अब जल्दी से जाते हैं और अपने अंदर से आत्मा को मुक्त करते हैं एक मिनिट अब ये कौन है ये कैसा अजीब सा प्राणी है इसके सर की जगह कैमरा है वैसे गाईज अजीब तो मुझे बोलना ही नहीं चीए मै मुझे यसा लगता है कि ये उसका दुश्मन है मैं तुम्हें यहां से जिन्दा जाने नहीं दूँगा आस तो तुम मरोगे इतनी मेहनत इसके लिए नहीं की थी ये ले और ये खा हाँ नहीं तो हवाले कर दे तेरी तो ये ले तेरा कैमरा उखाड दूगा और सारे वायर कैसे फोड़ेंगे गाईस ये क्या तुम तो पहले से जाधा ताकत पर हो गाई हो अरे यार अभी तो तुम को सबक सिखाना ही पड़ेगा इतनी मार खा रहा है लेकिन अभी भी बगबग चालू है ओ भाई साब लगता गुसा आ गया अब है तेरी की तो सिसी टीवी तो मु ओ भाई दम तो गाईस इसमें भी है ये भी किसी से कम नहीं अबै आर नाई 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 क्या गसीटा है यार इसमें मुझे तू तो गया बेटे ये ले और ये खा गाईस यार मुझे कुछ और करना होगा ऐसे तो मुझे नहीं लग रहा है य कोई रोबोट है ये तुम क्या कर रहे हो मुझे बाहर निकालो गाईस इसे तो अंदर डाल दिया ओ यह फिर से बाहर आ गया इतनी मजाल तेरी मुझे लगता मुझे अंदर जा के सको अंदर खीचना पड़ेगा चलो यह यह आऊपर मारा बहुत बहुत शुक्रिया तुमने मुझे आजाद कर दिया है तुमने मुझे फाइनल अपग्रेट दे दिया अब मैं किसी भी टॉयलेट में गुश सकता हूँ तुमने मेरी बहुत मदद किया मैं चलता हूँ यहाँ से ही मुझे बहुत सारे टॉयलेट्स बनाने है गाई चलो ये लोग भी सेफ हैं तुम लोग ठीक तो हो ना अरे हम लोग तो ठीक है पर आप तो फिर से नॉर्मल हो गए हाँ हमें बताओ न आपने ये सब कैसे किया हाँ मैं बताता हूँ थोड़ी दे रुख जाओ तो गाईस यार इससे पहले के मैं शिंशन को पूरी बात और इसमें बहुत टाइम चला जाए अगर आपको ये वीडियो prizes लगे तो लाइक कर दो और नए होतरा चैनल को सम्सक्राइब कर दो उसी के जाथ हमें फॉलो कर लेना इंस्टाग्राम पर और साथ ही में सब्सक्राइब कर देना हमारे नए चैनल को स्क्रीन ता आपको दिखाई दे रहा होगा या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी तो जल्दी से जाओ मैं मिलूँगा आपसे अपने अगले वीडियो में जय हिंद